Hello everyone, my name is Deepika. तो आज हम UPSC CSAT 2022 का पार्ट थ्री स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें क्वेश्चन नंबर 24 टू 30 हम लेने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आ, ये ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन है। तो इसमें बोला गया है the letters A B C D E are arranged in such a way that there are exactly two letters between A and E, how many such arrangements are possible. तो अब हमें ये देखना है कि ए और ई को कुछ इस तरह से अरेंज किया जाए कि उनके बीच में एग्जैक्टली दो ही लेटर्स होने चाहिए। तो इस तरह से ये चार पॉसिबिलिटीज़ पहले हमारे पास ए और ई के लिए सिर्फ हो सकती हैं। तो उनके बीच में एग्जैक्टली दो ही लेटर्स हैं। तो इन चारों केसेस को हमने इसी तरह से लिया है कि उनके बीच में एग्जैक्टली दो लेटर्स आने वाले हैं। अब हमें ये देखना है कि वो दो लेटर्स किस तरह से कहाँ पर हो सकते हैं। अगर हम बचे हुए जो लेटर्स हैं उन्हें देखें तो वो होंगे बी, सी और डी। तो यहाँ के लिए अगर हम देखेंगे तो थ्री पॉसिबिलिटीज़ हैं, इन तीनों में से कोई भी आ सकता है। उसके बाद यहाँ के लिए अगर हम देखेंगे तो यहाँ एक लेटर आने के बाद यहाँ पे सिर्फ दो ही लेटर्स बचेंगे जो यहाँ पर आ पाएँगे, क्योंकि रिपीटिशन नहीं हो सकता है। उसके बाद यहाँ के लिए अगर देखेंगे तो यहाँ पर के लिए सिर्फ एक ही बचेगा, क्योंकि बाकी दो ऑलरेडी आ चुके हैं। तो एक केस के लिए ऑप्शंस जो होंगे हमारे पास अवेलेबल वो होंगे three into two into one is equal to six options हमारे पास यहाँ पर रहेंगे। अब ये सिक्स हुए कैसे अगर वो देखेंगे तो फर्स्ट, इसे फर्स्ट पोजीशन, इसे सेकंड और इसे थर्ड पोजीशन मान लें तो फर्स्ट पे बी को फिक्स कर देंगे तो सेकंड और थर्ड पे बचेगा सी और डी, और फिर या फिर हो सकता है B D and then C. उसी तरह से फर्स्ट पे सी को फिक्स कर देना है, देन हम देखेंगे तो होगा B and D and then D and B हो सकता है। उसी तरह से अगर डी को फर्स्ट पे ला देंगे तो डी बी सी हो सकता है या फिर डी सी बी हो सकता है। तो इस तरह से टोटल सिक्स केसेस हमारे पास एक केस के लिए बनने वाले हैं, सिक्स पॉसिबिलिटीज एक केस के लिए बनने वाली है। तो बाकी तो इस तरह से हमारे पास चार केसेस हैं, तो चार के लिए हो जाएँगे six into four is equal to twenty four. तो सी इसका आंसर यहाँ पर आ जाएगा। टोटल ट्वेंटी फोर ऐसी पॉसिबिलिटीज़ हो सकती है, क्योंकि ए और ई को भी हम इंटरचेंज कर सकते हैं और उनकी पोजीशन भी चेंज कर सकते हैं। तो ऐसे होंगे हमारे पास ट्वेंटी फोर पॉसिबिलिटीज़ ऐसी बन जाएँगी। ठीक है, आगे चलते हैं। अब ये वाला क्वेश्चन भी हमने पहले किया हुआ है। तो यहाँ बोला गया है, यहाँ क्वेश्चन दिया हुआ है और दो स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं, तो ये बताना इन दोनों स्टेटमेंट्स में से कौन से रिक्वायर्ड है इस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए। तो यहाँ क्वेश्चन पूछा गया है is Z brother of X. ठीक है, तो हमें ये बताना है कि क्या जेड एक्स का ब्रदर है। अब फर्स्ट स्टेटमेंट में दिया हुआ है X is brother of Y and Y is brother of Z. तो ये इस इन दोनों से ही हमें ये पता चल रहा है कि एक्स और वाई दोनों मेल हैं, लेकिन जेड का नहीं पता चल रहा है कि जेड मेल है या फीमेल है। तो हम नहीं कह सकते कि जेड उसका एक्स का ब्रदर होगा या सिस्टर होगा। तो स्टेटमेंट वन से तो हम कंक्लूड नहीं कर पाएँगे।
उसके बाद अगर स्टेटमेंट टू चेक करेंगे तो X Y Z are siblings, तो ये दिया हुआ है कि एक्स वाई जेड तीनों सिबलिंग्स हैं, लेकिन इसमें भी जेड की जेंडर के बारे में कोई बात नहीं कही गई है, तो इसलिए इससे भी हम पता नहीं कर सकते। तो इसका आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा कि दोनों ही स्टेटमेंट सफिशिएंट नहीं है इस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए, दोनों ही स्टेटमेंट से हम नहीं बता सकते कि जेड एक्स का ब्रदर है या नहीं है। ठीक है, आगे चलते हैं। अब ये वाला क्वेश्चन है, इसमें बोला गया है on the side of a 1.01 kilometre long road 101 plants are planted at equal distances from each other, what is the total distance between 5 consecutive plants. ठीक है, तो 1.01 किलोमीटर का रोड है जिस पर ट्रीज प्लांट किए गए हैं। तो इस और यहाँ पर हमें बाद में दिया हुआ है कि, अ, 101 प्लांट्स टोटल प्लांट किए गए हैं। तो सबसे पहले 1.01 को मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो उसके लिए हमें इसे 1000 से मल्टीप्लाई करना होगा। तो 1000 से जब इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा 1010 मीटर। तो 1.01 किलोमीटर हमारा हो गया 1010 मीटर। अब अगर हम ये 101 प्लांट्स की बात करेंगे तो इनके बीच में जो गैप्स होने वाले हैं, जो डिस्टेंस आएगी वो गैप्स के फॉर्मेट में आएगी, तो वो गैप्स होंगे इनके बीच में 100। 100 कैसे होंगे? अगर फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर दो प्लांट्स की बात करूँगी तो उन दोनों के बीच में एक गैप है। फिर तीन प्लांट्स की बात करेंगे तो उन दोनों के बीच में दो गैप्स हैं। फिर चार प्लांट्स की बात करेंगे तो उनके बीच में तीन गैप्स हैं। उसके बाद पाँच प्लांट्स की बात करेंगे तो उन दोनों के बीच में चार गैप्स हैं। तो ये 1 2 3 4, तो अगर एन टोटल प्लांट्स हैं तो उन दोनों, उन एन प्लांट्स के बीच में एन माइनस वन गैप हमें मिलने वाला है। तो हर एक गैप की डिस्टेंस कितनी होगी? तो अब यहाँ पर 1010 मीटर टोटल डिस्टेंस हमें दी हुई है और टोटल 100 गैप होने वाले हैं। तो जो डिस्टेंस होगी उनके बीच में वो होगी one point, sorry, ten point one metre एक गैप की डिस्टेंस होने वाली है। तो टोटल अगर हम पा-, 5 प्लांट्स की बात करें तो 4 ही गैप्स होंगे, तो टोटल डिस्टेंस उनके बीच में हो जाएगी 4 इंटू टेन पॉइंट वन, तो ये हो जाएगा 40.4 मीटर। तो इसका आंसर बी यहाँ पर आ जाएगा, फोर्टी, 40.4 मीटर उनके बीच में डिस्टेंस होने वाली है। ओके, आगे चलते हैं। अब यहाँ हमें बोला गया है A B and C are three places such that there are three different roads from A to B, four different roads from B to C and three different roads from A to C. In how many different ways can one travel from A to C? Okay, तो पहले हमें बोला गया है कि ए से बी के बीच में 3 रोड्स हैं, तो ये ए से बी के बीच में है 3 रोड्स, 1 2 एंड 3। फिर बोला गया बी से सी के बीच में 4 रोड्स हैं, तो बी से सी के बीच में 4 रोड्स बना देते हैं।
तो इस तरह से one two three and four roads B से सी के बीच में हो गए हैं। उसके बाद बोला गया ए से सी के बीच में थ्री रोड्स हैं। ए से सी की भी जो कनेक्टिविटी है वो थ्री रूट्स से है, तो ये थ्री हो गया, तो वन टू एंड थ्री इधर ए से सी के बीच में हो गए। तो ये पूछा गया कि ए से सी तक कितने तरीकों से जाया जा सकता है। तो सबसे पहले तो ये जो तीन तरीके हैं तो ये थ्री तो हो ही गए कि डायरेक्ट ही ए से सी तक चले जाओ। उसके अलावा अगर हम ए से बी के थ्रू होते हुए सी तक जाएँगे तो कितने रू-, रो-, रूट्स होंगे हमारे पास, तो वो होगा अगर मैं फर्स्ट रूट से ए से बी तक गई तो भी चार ऑप्शंस बचेंगे, तो, तो ये चार फर्स्ट रूट से जाने के बाद हो जाएँगे। उसके बाद सेकंड रूट से जाने के बाद भी चार रहेंगे और थर्ड रूट से जाने के बाद भी चार रहेंगे, तो ये हो जाएगा थ्री इंटू फोर टोटल। इन तीनों रूट्स से इन चारों रूट्स को कर, करेंगे तो थ्री इंटू फोर टोटल हमारे पास आ जाएगा। तो टोटल होगा three plus twelve is equal to fifteen, fifteen routes से के फिफ्टीन वेज के थ्रू हम ए से सी तक जा सकते हैं। ओके, आगे चलते हैं। अब यहाँ बोला गया है A has some coins, he gives half of the coins and two more to B, B gives half of the coins and two more to C, C gives half of the coins and two more to D. The number of coins D has now is the smallest two digit number. Okay, how many coins does A have in the beginning? ठीक है, हमें ए के कॉइन्स निकालने हैं और डी का हमें दे दिया है कि स्मॉलेस्ट टू डिजिट नंबर है, तो स्मॉलेस्ट टू डिजिट नंबर होता है टेन, क्योंकि टेन से जस्ट स्मॉल नंबर होता है नाइन जो कि सिंगल डिजिट नंबर है, तो स्मॉलेस्ट टू डिजिट नंबर की अगर हम बात करेंगे तो वो टेन होने वाला है। तो ये हमें दे दिया है कि डी के पास टेन कॉइन्स हैं, तो सी के पास जो जितने थे उसका हाफ प्लस टू इतने कॉइन्स डी के पास थे जो कि अभी है टेन। तो अगर हम यहाँ से सी के कॉइन्स निकालेंगे तो ये हो जाएगा C is equal to ten minus two multiplied by two, cross multiplication कर देंगे उ-, उस साइड पर ले जाकर, तो सी के पास इतने कॉइन्स होने वाले हैं। तो सी के कॉइन्स यहाँ से निकाल लेते हैं, ten minus two is eight into two is equal to sixteen coins C के पास हैं। उसके पास बी के, उसके बाद बी के देखेंगे तो B by two plus two coins हैं सी के पास। ये हमें बोला गया है बी के जितने भी थे उसके half plus two more C के पास है, तो बी के हो जाएँगे यहाँ से C minus two multiplied by two. तो बी के अगर यहाँ से हम निकालेंगे तो हो जाएगा sixteen minus two multiplied by two, तो ये हो जाएगा fourteen into two is equal to twenty eight, यहाँ पर बी के कॉइन्स आ जाएँगे। उसके बाद ए के भी देखेंगे तो सेम ही तरीके से निकालेंगे, तो ये क्योंकि ये था A by two plus two, इतने कॉइन्स बी के पास थे, तो ए के कॉइन्स हो जाएँगे A is equal to B minus two multiplied by two, तो twenty six into two, twenty eight minus two twenty six हो जाएगा, तो ये हो जाएगा twenty six into two is equal to fifty two coins A के पास होने वाले हैं और ए के ही हमें पूछे हुए हैं, तो डी इसका आंसर यहाँ पर आ जाएगा फिफ्टी टू कॉइन्स ए के होने वाले हैं। ठीक है, आगे चलते हैं।
अब इस क्वेश्चन में बोला गया है एक सीरीज दी हुई है A, A B, A B C, A B C D, A B C D E, इस तरह से चलते जाना है। तो हमें पूछा गया हंड्रेड प्लेस पर कितने होने वाले हैं। तो एक तरह से ये एक ए पी टाइप का फॉर्म हो रहा है, अरिथमेटिक प्रोग्रेशन टाइप का। तो यहाँ पर वन टर्म है, यहाँ पर टू टर्म्स हैं, यहाँ पर थ्री टर्म्स हैं, यहाँ पर फोर टर्म्स हैं, यहाँ पर फाइव टर्म्स हैं। तो इन्हें क्या करना है, अब इस तरह से ऐड करते जाना है और ऐड करने के बाद जो हंड्रेड पोजीशन आएगी वो हमें देखने के उस पर क्या होने वाला है। तो पहले यहाँ ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा one plus two three, three plus three six, six plus four is ten and ten plus five is fifteen. तो फाइव टर्म्स तक हमें फिफ्टीन मिल चुका है। इसके बाद सिक्स आएगा तो ट्वेंटी वन हो जाएगा, फिर सेवन पे twenty eight, twenty, twenty one plus seven करेंगे तो ट्वेंटी एट हो जाएगा, एट करेंगे तो twenty eight plus eight is thirty six, फिर नाइन ऐड करेंगे तो thirty six plus nine is forty five, then ten करेंगे तो forty five plus ten is fifty five, then eleven add करेंगे तो fifty five plus eleven is sixty six, फिर ट्वेल्व तो फिर sixty six plus twelve is seventy eight, then thirteen करेंगे तो seventy eight plus thirteen is ninety one. Okay, अब इस नाइन्टी वन में अगर फोर्टीन ऐड किया तो हंड्रेड से ऊपर चले जाएगा, तो हमें इसे नाइन्टी वन पर ही रोक देना है। तो नाइन्टी वन तक जो होगा वो एक बार का ये पूरी हो चुकी होगी, A B C D ninety one के बाद से वापस से ए स्टार्ट हो चुका होगा। अब हमें नाइन्टी वन पे ए स्टार्ट होने के बाद नाइन्थ पोजीशन देखनी होगी, क्योंकि नाइन्टी वन प्लस नाइन जो होता है वो हंड्रेड होता है। तो फोर्टीन टू नेक्स्ट जो फोर्टीन है वो नहीं ऐड करेंगे नाइन्टी वन में, सिर्फ ना, एक नाइन्टी वन के बाद नाइन्थ पोजीशन पे हमें देखना होगा क्या होगा। तो अगर आपको कोडिंग पता है तो डायरेक्ट आप बता सकते हैं कि आई होने वाला है, नहीं तो लिख के देख लीजिए A B C D E F G H I. तो ये one two three four five six seven eight nine, ninth position पर आई होने वाला है, तो सी इसका आंसर यहाँ पर आ जाएगा। तो वही है, सबको ऐड करते जाना है और देखना है लास्ट में नाइन्थ पोजीशन पर क्या होगा, तो वो आपको फिर बाद में हंड्रेड पोजीशन पर जो होने वाला है वो लेटर मिल जाएगा। ओके, ओके, तो अब इस क्वेश्चन में बोला गया है three persons A, B and C are standing in a queue, not necessarily in the same order. There are four persons between A and B, seven persons between B and C, eleven persons ahead of C and thirteen persons behind A. What could be the minimum number of persons in the queue? Okay, तो ए और बी के बीच में हमें फोर पर्सन्स दिए हुए हैं और बी और सी के बीच में सेवन पर्सन्स दिए हुए हैं। तो सबसे पहले तो हमें ए, बी और सी को ही इस तरह से अरेंज करना है कि इन तीनों के बीच में ही आपस में मिनिमम नंबर हो जाने चाहिए, क्योंकि हमें यहाँ पर मिनिमम ही पूछा हुआ है। तो इसलिए अगर देखा जाएगा तो हम ए को बी और सी के बीच में कर देंगे, तो यहाँ बी होगा, यहाँ ए होगा और यहाँ सी होगा। तो बी और ए के बीच में फोर पर्सनस हैं और बी और सी के बीच में सेवन पर्सन हैं, तो ये फिफ्थ पर्सन हो जाएगा और यहाँ पर टू पर्सनस होंगे जो कि ए और सी के बीच में होने वाले हैं। अब हमें बोला है सी से पहले इलेवन पर्सनस हैं और ए के बाद में थर्टीन पर्सनस हैं, तो हमें टोटल नंबर ऑफ पर्सनस बताने हैं क्यू में कितने होने वाले हैं। तो अगर हम ए की लेफ्ट साइड से पोजीशन देखेंगे यहाँ पर तो नाइन सॉरी इलेवन है, इलेवन माइनस टू ये हो जाएगी नाइन। ए की इधर से पोजीशन आ जाएगी हमारे पास नाइन्थ पोजीशन पर ए यहाँ पर हो जाएगा, क्योंकि इलेवन माइनस टू करेंगे तो ये नाइन्थ पोजीशन पर लेफ्ट साइड से हो जाएगा। और राइट साइड से हमें दिया हुआ है कि थर्टीन परसेंट ए के बिहाइंड है, तो टोटल जो पर्सनस हो जाएंगे वो हो जाएंगे thirteen plus nine is equal to twenty two persons आ जाएंगे, तो ए इसका आंसर यहाँ पर आ जाएगा। ये कैसे हुआ, थर्टीन ऑलरेडी हमें दिया हुआ था कि ए से पीछे तेरह लोग हैं और ए से आगे हमने निकाल लिया है कि ए की जो लेफ्ट साइड से पोजीशन होने वाली है वो नाइन्थ होने वाली है इलेवन माइनस टू करने के बाद। तो आगे से हमने ए की पोजीशन निकाल ली, पीछे से हमें दी हुई है, तो ये हमारा हो जाएगा ट्वेंटी टू, ए इसका आंसर यहाँ पर आ जाएगा। ओके, तो आई होप आप लोगों को ये सेशन यूजफुल लगा होगा, और लगा है तो please like share, like and share the video and subscribe to the channel, और बने रहिए चैनल के साथ। और thank you so much for your time.